हाय फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर भरत। क्या आपको nabhi khisakna की तकलीफ होती है, यानी कि बार बार आपकी जो nabhi है वह अपनी जगह से खिसक जाती है? तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। यहाँ पर हम सुजोक एक्यूप्रेशर के ऐसे जादुई पॉइंट सीखने वाले कि जिनके जरिए आप यह nabhi khisakna की जो तकलीफ होती है, इनसे जो आपको प्रॉब्लम्स होते हैं, इनसे आप छुटकारा पा सकते हो। इनका इलाज बहुत ही आसानी से घर पर ही कर सकते हो, बिना किसी खर्चे के और बिना किसी दवाई के। यहाँ पर जो nabhi खिसक जाती है उनको अलग-अलग नाम से बोला जाता है। उनको नेवल या तो SOLAR PLEXUS DISPLACEMENT या तो डिसलोकेशन बोला जाता है। जो nabhi होती है वह हमारे बॉडी का सेंटर पॉइंट है, वह हमारे पूरे शरीर को कंट्रोल करती है। एक तरीके से इनको कंट्रोलिंग यूनिट भी बोला जा सकता है। 72,000 जो नाड़ी होती है आयुर्वेद के हिसाब से, वह सभी नाड़ियाँ हमारे nabhi के साथ जुड़ी हुई होती है। nabhi यह सभी नाड़ियों को कंट्रोल करता है, उनको काबू में रखता है, उनको रेगुलेट करने का काम करता है। इसीलिए अगर यह nabhi में थोड़ा सा भी गड़बड़ी आ जाती है, थोड़ी सी भी खिसक जाती है, तो यह सभी नाड़ी का जो फंक्शन होता है वह गड़बड़ी में आ जाता है। हमारे पूरे बॉडी की सिस्टम डिस्टर्ब हो जाती है, अलग-अलग प्रॉब्लम्स डिसीज होना शुरू हो जाते हैं। इसीलिए यह nabhi सेंटर में होनी बहुत ही ज़रूरी है। इनकी एनर्जी सही डायरेक्शन में फ्लो करना बहुत ही ज़रूरी है। तो यहाँ पर हमें यह सुजोक थेरापी में तीन स्टेप में यह ट्रीटमेंट करनी है। स्टेप वन में एग्जैक्ट पॉइंट का लोकेशन फाइंड आउट करना है, स्टेप टू में वह पॉइंट को एक्टिवेट करना है, स्टेप थ्री में वहाँ पर हमें सीड एप्लीकेशन करने हैं। यहाँ पर हमारी जो nabhi होती है वह nabhi अलग-अलग रीजंस की वजह से अपनी जगह से वह आठ अलग-अलग डायरेक्शन में खिसक जाती है, खिसक सकती है, ऊपर जा सकती है, नीचे, left, right, left upper, left down, right upper, right down, इस तरीके से आठ अलग-अलग डायरेक्शन में वह जा सकती है। कई बार आपने हेवी चीज़ उठा ली है, या तो फिर खान पान में कोई चेंज आ गया है, ज़्यादा वायु बनने वाला खाना खा लिया, ज़्यादा स्पाइसी फूड आपने खा लिया, तो इनकी वजह से या तो बहुत सारे रीजंस के रीजंस की वजह से या nabhi अपनी जगह से खिसक सकती है। कौन सी डायरेक्शन में nabhi डिस्प्लेस हुई है वह जानने की अलग एक प्रोसीजर होती है, डायग्नोस्टिक टेक्निक होती है। इनके बारे में यहाँ पर हम डिस्कशन नहीं करने वाले, उनके लिए हम अलग से एक वीडियो बनाएंगे। तो यहाँ पर हम पहले स्टेप वन को जान लेते हैं, यानी कि एग्जैक्ट पॉइंट का लोकेशन फाइंड आउट कर लेते हैं, कौन सी जगह पर यह अम्बिलिकल होती है, हमारा SOLAR PLEXUS होता है। हाथ को इस तरीके से रखना है, यानी कि सभी फिंगर को डाउनवर्ड डायरेक्शन में रखनी है।
यह हमारे शरीर की आगे की सरफेस है। तो जो नाभि होती है वह इस जगह पर होती है, सेंटर में होती है। जो हमारा पाम है इनके सेंटर में यहाँ पर होती है। इनको लोकेट कैसे करना है, तो यह जो दो मिडल फिंगर है जो हमारे लेग्स को कॉरेस्पॉन्ड करती है, इनके बीच में यहाँ पर एक पॉइंट नोट करना है। फिर हमारी जो रिस्ट लाइन है, यह रिस्ट लाइन का मिड पॉइंट मार्क करना है। अब यह रिस्ट पॉइंट और यह दो फिंगर के बीच वाला जो पॉइंट है, यह दोनों पॉइंट का मिड पॉइंट मार्क करना है। वही हमारा सोलर प्लेक्सस का पॉइंट है। तो यह हो गया हमारा स्टेप वन पॉइंट का हमने एग्जैक्ट लोकेशन फाइंड आउट कर लिया। अभी यहाँ पर हमें स्टिमुलेशन देना है, यह पॉइंट को एक्टिवेट करना है स्टेप टू के लिए। तो यहाँ पर आप ऐसा एक्यूप्रेशर टूल ले सकते हो, यह टूल नहीं है तो आप पेन से भी यह पॉइंट को एक्टिवेट कर सकते हो, स्टिमुलेट कर सकते हो। तो यहाँ पर कम से कम आपको एक से दो मिनट के लिए मसाज करना है, यह पॉइंट को एक्यूप्रेशर देना है। इस तरीके से पेन से भी आप यह पॉइंट को एक्टिवेट कर सकते हो। तो यह हो गया हमारा स्टेप टू। स्टेप थ्री में यह पॉइंट पर हमें सीड एप्लीकेशन करना है। यहाँ पर हम लेमन सीड यूज करने वाले हैं, क्योंकि लेमन सीड का शेप इस तरीके से होता है, इसमें एनर्जी का फ्लो एक डायरेक्शन में जाता है। जो रूट होता है, रूट से जो सीड का हेड होता है वह डायरेक्शन में एनर्जी फ्लो करती है। तो हमें यह सीड की जो एनर्जी की डायरेक्शन है वह डायरेक्शन को यूज़ करने, यूज़ करके हमें नाभि जो navel displacement हुई है इनका इलाज करना है। तो यहाँ पर हम सुजोक थेरापी में डायरेक्शन टेक्निक का यूज़ करने वाले। जो हमारी नाभि होती है इनकी एनर्जी अगर बाहर चली जाती है तो इनकी वजह से नाभि अलग-अलग डायरेक्शन में खिसक जाती है। तो हमें जो एनर्जी बाहर जा रही है इनको हमें अंदर की डायरेक्शन में डाइवर्ट करना है, उनको प्रमोट करना है। तो यहाँ पर सीड की एनर्जी रूट टू हेड जा रही है, यानी हमें हेड को, जो सीड का हेड है उनको अंदर रखना है, तो एनर्जी अंदर की डायरेक्शन में फ्लो होना शुरू हो जाएगी। तो यह प्रिंसिपल आपको खास अच्छी तरीके से समझ लेना है कि रूट, जो रूट है उनको बाहर रखना है, हेड है उनको अंदर रखना है। तो यहाँ पर रूट टू हेड की डायरेक्शन में एनर्जी फ्लो करना शुरू हो जाएगी, यानी कि हमारे नाभि की एनर्जी अंदर जाएगी और नाभि अपनी जगह पर वह आना शुरू हो जाएगी। तो इस तरीके से हमें सीड एप्लीकेशन करना है। तो यहाँ पर लेमन सीड जो पेपर टेप होती है इनके ऊपर लेमन सीड को इस तरीके से लगा देना है। कुल मिलाकर आठ सीड हमें लगाने हैं। जिस तरीके से नाभि की अलग अलग डायरेक्शन में खिसकने की जो प्रोबेबिलिटी होती है उनके हिसाब से हमें सीड लगाने, यानी कि आठ डायरेक्शन के लिए हमें आठ सीड अप्लाई करने, ऊपर नीचे लेफ्ट राइट फिर ऑब्लिक डायरेक्शन में चार सीड। इस तरीके से फ्लावर पैटर्न बना लेनी है। आठ सीड हमने लगा दिए। जो हेड है उनको अंदर रखा है, सब सीड का हेड आप देख सकते हो कि अंदर है और जो टेल है, रूट है, वह बाहर की डायरेक्शन में है। यह डायरेक्शन खास जरूरी है, इनसे उल्टी डायरेक्शन में नहीं लगने चाहिए सीड, वरना इफेक्ट आपको रिवर्स मिलेगी। फायदा होने की जगह पर आपको नुकसान वहां पर हो सकता है। तो यह सीड्स को हमारा जो पॉइंट है वहां पर लगा देना है, जो मिड पॉइंट है उनको हमारा जो पॉइंट है वहां पर रखना है। इस तरीके से सीड को लगा लेना है। इनके ऊपर आप दूसरी टेप भी लगा दीजिए। सीड क्या काम करता है? सीड में हीलिंग पावर होता है, जर्मिनेटिंग एनर्जी होती है, जो कि हमारा प्रॉब्लम है उनको हील करने में हमें हेल्प करते हुए यहाँ पर सीड की जो एनर्जी का फ्लो है, उनका जो डायरेक्शन के डायरेक्शन उनका हम इस्तेमाल करके हमारे डिसीज को क्योर करने वाले, यानी कि तो यहाँ पर हमें सीड दो तरीके से फायदा देता है। उनकी सीड की खुद की एनर्जी हमें यूज करनी है और इनका जो एनर्जी का फ्लो है वह डायरेक्शन को हमें इस्तेमाल करना है। तो यहाँ पर हम यह सीड को पूरा दिन लगा कर रख सकते हैं, या तो फिर रात को लगा दीजिए, सुबह इनको निकाल दीजिए। दिन में लगा रहो, आपके पास टाइम है तो हर एक घंटे एक या तो दो मिनट के लिए यह सीड को आप इस तरीके से दबा भी सकते हो, तो बहुत ही अच्छा और फास्ट रिजल्ट आपको मिल सकता है। यह सीड को, सेम सीड को आपको दूसरी बार इस्तेमाल नहीं करने, क्योंकि जो सीड की हीलिंग एनर्जी होती है वह हमारा जो प्रॉब्लम है, जो डिसीज है, उनको हील करने में यूटिलाइज्ड हो जाती है। इसलिए फिर यह सेम सीड हमारे कोई काम के नहीं रहते। दूसरी बार ट्रीटमेंट के लिए हमें नए सीड इस्तेमाल करना जरूरी हो जाता है। यह बात आपको खास ध्यान में रखनी है। तो इस तरीके से आप ये सिंपल सी सुजोक थेरापी से आप अपने नेवल या तो SOLAR PLEXUS DISPLACEMENT, जिनको nabhi khisakna बोला जाता है, इनका इलाज बहुत ही आसानी से घर पर ही बिना किसी दवाई के, बिना किसी खर्चे के कर सकते हो। तो आशा रखता हूँ कि आपको हमारी इंफॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो यह वीडियो को लाइक जरूर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए ताकि सभी को हेल्प मिल पाए। और ऐसी अच्छी इंफॉर्मेशन के लिए आप हमारे चैनल को SUBSCRIBE भी कर सकते हो। Thank you for watching.